हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। यहाँ जो आई टेब है, यहाँ पर जाके मेरे real analysis के जो प्रीवियस वीडियोज हैं जहां पर मैंने काफ़ी सारे कंसेप्ट बता रखे हैं वो आप देख लीजिए। स्टूडेंट यहाँ पे मैंने लिमिट, कंटिन्यूटी और डिसकंटिन्यूटी के बारे में आपको बहुत अच्छा कंसेप्ट दे रखा है, तो आप यहाँ पे मेरे वीडियोज को देख सकते हैं। इसमें मैं आज आपके सामने पढ़ाने वाला हूं Differentiability. सो, जब भी हम Differentiability की बात करेंगे तो वहां पे फंक्शन का कंटिन्यूअस होना जरूरी है और उसके लिमिट एग्जिस्ट करना जरूरी, तो वो सब चीजें हम पढ़ चुके हैं, तो वो आई टेब पे जाके देख लीजिए, उसके बाद आपको समझ में आएगा। स्टूडेंट बात करते हैं यहाँ पे differentiability of at a point, right. Let f be a real valued function defined on interval I, uh, where this interval is subset of R. The function f is said to be differentiable at any interior point c belongs to I if limit x tends to c fx minus fc upon x minus c exist करना चाहिए। मतलब ये एग्जिस्ट करना चाहिए। अगर ये एग्जिस्ट करेगा तो ये हमारे पास फंक्शन जो होगा वो क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा <clears throat> उस पर्टिकुलर पॉइंट c पे, राइट। We denote, हम इसको यहाँ पे f dash c से डिनोट करते हैं, स्टूडेंट इसको हम डिनोट करते हैं f dash c से, राइट। ये हमारे पास जो होता है ये क्या होता है, हमारे पास f dash c होता है, इसको बोलते हैं हम f dash c के बराबर, राइट, है ना। If limit x tends to c f x minus f c upon x minus c exist then left hand and right hand limits also exist and they will be equal. मतलब यहाँ पे हमारे पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों बराबर होने चाहिए, और दोनों कैसे निकालते हैं वो मैं आपको भी एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा। पर सुन यहाँ पे समझने की जरूरत है कि अगर कोई फंक्शन यहाँ पे कंटिन्यूअस है तो फिर हम बात करते हैं Differentiability, और Differentiability में ये जो फंक्शन की ये जो हमारे पास f x minus f c upon x minus c at x is equal to c पे क्या करना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। तो फंक्शन हमारे पास x is equal to c पे क्या होता है, डिफरेंशिएबल होता है, राइट, है ना। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। और एक, एक और चीज मैं आपको सामने थोड़ा सा ज्ञान देना चाहता हूं यहाँ पे कि जैसे हम बात करते हैं यहाँ पे मॉड एक्स के बारे में बात करते हैं, एक मॉड एक्स का एग्जांपल देता हूँ। सुनिए, ये मॉड एक्स जो होता है ये कंटिन्यूअस तो होता है पर ये डिफरेंशिएबल नहीं होता। डिफरेंशिएबल क्यों नहीं होता है? क्योंकि इसका जो ग्राफ होता है वो हमारे पास यहाँ पे ऐसा होता है, राइट। इसका ग्राफ इस टाइप से होता है हमारे पास। <clears throat> इसका जो ग्राफ होता है थोड़ा सा मैं क्लियर इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, है ना। मॉड एक्स का जो ग्राफ होता है हमारे पास ऐसा होता है, राइट। ये हमारे पास मॉड एक्स का ग्राफ होता है, क्लियर है। तो जहां पर भी शार्प एज होता है, है ना, यहाँ पे इस पॉइंट पे शार्प एज आएगा, है ना, तो इस वाले x is equal to zero पे हमारे पास ये फंक्शन जो होगा ये डिफरेंशिएबल नहीं होता है, क्लियर है। मतलब जब भी हम किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे फंक्शन की बात करते हैं तो हमेशा देखना है यहाँ पे कि उस पॉइंट पर हम यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर पाए। अगर टेंजेंट ड्रॉ कर पा रहे हैं तो वो फंक्शन उस पॉइंट पे क्या होता है, हमारे पास डिफरेंशिएबल होता है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपके सामने बोलूँ ये, राइट, तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये शार्प जा रहा, तो यहाँ पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा, बाकी सभी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है, इस पॉइंट पर नहीं। हाँ, अगर ये फंक्शन इस टाइप से हमारे पास, जैसे हमारे पास इसका ग्राफ ऐसा है, तो इसकी हर पॉइंट पर हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, स्लोप ड्रॉ कर पा रहे हैं, तो इसमें ये हमारे पास क्या होगा, आ, हर पॉइंट पे डिफरेंशिएबल होगा, राइट, पर यहाँ पे नहीं होगा, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो जब भी आप ग्राफ से देखना चाहें तो ग्राफ से इस तरह से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। खैर ये मैंने डेफिनेशन के थ्रू बताया आपको। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, इसमें नेक्स्ट बढ़ेंगे हम, यहाँ पे एग्जांपल लेंगे और एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। हमारे पास दे रखा है f x is equal to x sine one by x where x is not equal to zero and x is equal to zero पे जीरो दे, जीरो दे रखा है। आपको बोला जा रहा है कि check check at x is equal to zero, right. आपको पता करना है कि x is equal to zero पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है। तो इसमें हमारे पास डेफिनेशन थी limit x tends to c f x minus f c upon x minus c, तो सी की जगह यहाँ पे जीरो है, तो limit x tends to zero f x minus f zero upon x minus zero, f x हमारे पास ये रह गया, तो x sine one by x minus f zero, इसमें जीरो पे फंक्शन की वैल्यू जीरो है तो, तो जीरो हो जाएगा, डिवाइडेड बाय एक्स हो जाएगा, है ना। पर इसमें यहाँ पे हम देख रहे हैं ये एक्स एक्स क्या हो जाएगा, इसमें कैंसिल हो जाएगा और एक्स टेंड्स टू जीरो पे हमारे पास ये साइन इन्फिनिटी आएगा, मतलब, और ये हमारे पास क्या होता है, इसकी वैल्यू ऑसिलेट करती है between minus one to one, तो ये हमारे पास एग्जिस्ट नहीं करेगा और एग्जिस्ट नहीं करेगा इसका मतलब ये जो फंक्शन एफ एक्स है ये डिफरेंशिएबल नहीं होता है, है ना। हाँ, एक और एग्जाम्पल देना चाहता हूं आपके सामने यहाँ पे कि जब भी हमारे पास यहाँ पे एक्स की जगह एक्स स्क्वायर हो, बाई चांस एक्स स्क्वायर होता तो ये एक्स स्क्वायर होता तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर होता और एक एक्स एक एक्स कैंसिल होता। अब इसको x is equal to zero रखते तो ये जीरो हो जाता, मतलब ये अब डिफरेंशिएबल हो जाता क्योंकि इसकी लिमिट यहाँ पे क्या कर गई, एग्जिस्ट कर गई, राइट। तो कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि अगर बाई चांस यहाँ पे अल्फा दे रखा है और आपसे बोला जाए कि for what value of alpha, है ना, क्या बोले आपसे कि for what value of alpha this function is differentiable, तो इसमें यहाँ पे alpha is greater than equal to greater than one लेंगे, एक से बड़ा होना चाहिए। अगर एक से बड़ा है, या फिर कभी कभी इसका मतलब ऐसा भी लिखा जाता है greater than equal to two, बात बराबर है, एक से बड़ा या दो और दो से बड़ा <clears throat> अगर होगा तो हमारे पास फंक्शन एफ एक्स क्या होगा यहाँ पे डिफरेंशिएबल होगा, राइट। तो ये ध्यान देने की आवश्यकता है। इसमें आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे अगला क्वेश्चन लेंगे, है ना। अब यहाँ बात करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं। स्टूडेंट राइट हैंड डेरिवेटिव का फार्मूला हमारे पास होता है R f dash c is equal to limit h tends to zero f c plus h minus f c upon h होता है, राइट। और हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात करते हैं तो यहाँ पे c minus h upon f minus f c upon minus h होता है, राइट। तो यहाँ पे सी प्लस एच आता है, यहाँ पे सी माइनस एच, और जीरो पे चेक करेंगे तो जीरो माइनस जीरो प्लस एच और minus f zero divided by h आ जाएगा, और यहाँ पे जीरो पे चेक करेंगे तो zero minus h upon minus f zero divided by minus h आता है। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव दोनों क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। अगर फंक्शन बरा, दोनों बराबर है तो यहाँ पे फंक्शन क्या होता है, डिफरेंशिएबल। अब आप बोलोगे सर कि जो प्रीवियस क्वेश्चन था उसमें आपने ऐसा क्यों नहीं करा है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पर हम left hand right hand derivative निकालने की जरूरत नहीं होती, सीधा इससे हमारे पास काम हो जाता है। जैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इससे प्रीवियस जो मेरा आई पे जाके वीडियो देख लीजिए, कंटिन्यूटी और लिमिट में मैंने बताया था कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जहां पर राइट हैंड और लेफ्ट हैंड निकाल लिमिट निकालने की जरूरत नहीं पड़ती, हम सीधा फंक्शन को लिमिट से चेक कर सकते हैं, राइट। तो ये ध्यान देने की आवश्यकता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एक क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे, है ना, जब भी ऐसे इंटरवल में दे रखा है, जब x is greater than zero less than zero, तो यहाँ पे left hand right hand derivative निकालना पड़ेगा, राइट। इसकी ट्रिक है, है ना, मैं आपको बताना चाहता हूँ ऐसे क्वेश्चन को आप ट्रिक से कर सकते हो, है ना। देखो ट्रिक से कैसे करेंगे वो मैं आपको एक बार इसका सॉल्यूशन बता दूं, फिर आपको ट्रिक समझाऊंगा, राइट। इसमें राइट हैंड डेरिवेटिव निकालेंगे, है ना, तो राइट हैंड डेरिवेटिव किस पे निकालना आपको, जीरो पे निकालना, तो ये जीरो हो जाएगा, तो zero plus h minus f zero divided by h हो जाएगा। इसमें अब देखो राइट हैंड डेरिवेटिव मतलब राइट हैंड डेरिवेटिव का मतलब होता है कि जीरो से बड़ा, राइट, तो जीरो से बड़ा यहाँ आएगा और इसकी वैल्यू फंक्शन क्या आएगी, एक्स आएगी। तो जहां पर भी एफ है, यहाँ पे हम एफ एक्स की जगह एक्स रखेंगे, तो जहां पर भी एक्स वहां जीरो प्लस एच रखेंगे तो एच हो जाएगा, माइनस एफ जीरो, जीरो पे तो बराबर जीरो हो रहा है, डिवाइडेड बाय एच, इसमें ये एच एच कैंसिल होगा, यहाँ पे इसकी वैल्यू वन आएगी। अब हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालेंगे तो इसमें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या होगा, zero minus h minus f zero, वो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का मतलब होता है जीरो से छोटा, राइट। तो यहाँ से इसकी वैल्यू माइनस एक्स आ रही है, तो जहां पर भी जीरो माइनस एच है, है ना, वहां पे ये रखेंगे, तो इसमें जीरो माइनस एच रखेंगे तो minus h minus minus plus हो जाएगा, plus h upon minus h और इसकी वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। इसमें यहाँ पे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों बराबर नहीं आ रहा, इसका मतलब ये जो फंक्शन है ये डिफरेंशिएबल यहाँ पे नहीं होगा। और अल्टीमेटली ये मॉड एक्स की डेफिनेशन होती है। इसमें मॉड एक्स जो होता है f x is equal to mod x को हम डिफाइन कैसे करते हैं, इसमें मॉड एक्स को डिफाइन करने का हमारा जो तरीका होता है वही होता है कि minus x where x is less than equal to zero और x where x is greater than zero, है ना, यहाँ लेस देन बराबर यहाँ भी लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, है ना, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, less than zero and greater than equal to zero, तो यही यहाँ पे उसको ऊपर नीचे कर रखा है, क्लियर। अब इसकी ट्रिक होती है, मैंने आपको सम, अभी समझाया कि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने की ट्रिक होती है। ट्रिक क्या होती है इसमें, इसको डिफरेंशिएट करो, है ना, इसको डिफरेंशिएट करो इसकी वैल्यू वन आएगी, इसको डिफरेंशिएट करो इसकी वैल्यू माइनस वन आएगी, है ना, दोनों अलग अलग आ रहा है ना। और ये ग्रेटर देन जीरो पे ये वह आ रहा है, तो ये इसका ये इसके राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू होगी, ये इसके लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू, और देखो ये आ रहा है ना, यहाँ पे इसकी वैल्यू वन आ रही है, यहाँ पे इसकी वैल्यू वन आ रही है। तो विदाउट कैलकुलेशन जब भी हमारे पास कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है तो हमें कैलकुलेट करने की आवश्यकता नहीं, हम सीधा इस क्वेश्चन को ऐसा कर सकते हैं। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। इसमें ये क्वेश्चन, जैसे ये क्वेश्चन बताना चाहता हूं आपको, अब ये चेक ये चेक करना है कि ये डिफरेंशिएबल है या नहीं है, क्लियर है। तो अब आपको यहाँ पे जीरो पे चेक करना है, किस पे चेक करना है स्टूडेंट, जीरो पे चेक करना है, राइट। तो जब इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो कितना आएगा, देखो ये थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, राइट। इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर आएगा। अब जीरो पे चेक करना है तो जीरो पे चेक करेंगे तो इसमें ये तो जीरो हो जाएगा हमारे पास, और ये भी जीरो हो जाएगा, मतलब ये डिफरेंशिएबल जीरो पे हो जाएगा। क्लियर है, है ना, ये ध्यान देने की जरूरत है। हाँ, आप बोलोगे पिछले वाले क्वेश्चन में क्यों नहीं आता, क्योंकि पिछले वाले क्वेश्चन में डिफरेंशिएशन वन हो गया था, है ना, और यहाँ माइनस वन हो गया था, तो जीरो किस पे रखते, राइट, है ना। तो ये ध्यान देने की जरूरत है, क्लियर है। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों की वैल्यू जीरो जीरो आएगी, वही मैंने बता रखा है यहाँ पे student zero plus h minus f zero upon h आ जाएगा, जीरो पे चेक कर रहे हैं, और जीरो प्लस एच मतलब इसकी वैल्यू एक्स क्यूब आएगी, जहां पर भी एक्स वहां जीरो प्लस एच रखेंगे तो जीरो प्लस एच का क्यूब मतलब एच क्यूब अपॉन एच आ जाएगा, तो ये लिमिट एच स्क्वायर हो जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो रखें तो जीरो आएगा, राइट। इसी टाइप से हम इसके लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए रखेंगे zero minus h minus f zero upon minus h आएगा, इसमें जीरो माइनस एच यहाँ रखेंगे तो ये माइनस एच माइन यहाँ रखेंगे तो ये क्यूब हो जाएगा, तो h cube upon minus h आएगा, जीरो रखेंगे तो यहाँ पे मतलब एच टेंड्स टू जीरो पे जीरो हो जाएगा, राइट। तो ये वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, जीरो। तो इसमें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों की वैल्यू क्या आएगी, बराबर आएगी। इसका मतलब यहाँ पे function x is equal to zero पे क्या हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा, राइट। <clears throat> सुनिए वाला क्वेश्चन देखिए आप, अब आपसे पूछा जा रहा है कि x is equal to one पे डिफरेंशिएबल है कि नहीं, तो पहले हम ट्रिक से देख करते हैं ना, तो इसमें इसकी ट्रिक लगाएंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी आएगी टू एक्स और यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी आएगी माइनस वन। अब x is equal to one पे चेक करना, तो जहां पर भी x वहां वन रखिए तो यहाँ से इसकी वैल्यू टू आ रही है, मतलब ये हुआ कि इसके राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू टू आएगी, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू माइनस वन आएगी और दोनों बराबर नहीं आएगा, मतलब ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा, है ना। चेक कर लीजिए आप कैसे, देखो आप इसमें यहाँ पे देखिए आप right hand derivative f one plus h minus f one upon h आ जाएगा, राइट। अब वन प्लस एच, अब ये राइट हैंड देख रहे हैं तो एक से बड़ा, एक से बड़ा ये आएगा, तो जहां पर भी एक्स वहां वन प्लस एच रखेंगे तो वन प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस वन और एफ वन, इसमें बराबर पे यहाँ पे क्या आएगा, जहां पर भी एक्स वन रखेंगे तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो ये तो जीरो हो जाएगा, राइट, डिवाइडेड बाय एच। इसमें इसको खोलेंगे हम तो वन प्लस एच का होल स्क्वायर खोलेंगे तो ये वन से वन क्या हो जाएगा हमारे पास, कैंसिल हो जाएगा, एच हमारे पास कॉमन निकल कैंसिल हो रहा है, तो यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी आ रही है टू आ रही है, राइट। और मैंने अभी बताया था इसका डिफरेंशिएशन टू आएगा, राइट। इसी टाइप से हम right hand sorry left hand derivative निकालेंगे, and this is the left hand derivative, right. तो मतलब जीरो से छोटा, मतलब वन से छोटा, सॉरी वन पे बात करते हैं, वन से छोटा और वन माइनस एक्स आएगा, तो यहाँ पे वन माइनस, क्योंकि वन पे हम चेक करें तो वन प्लस एच और यहाँ वन माइनस एच आएगा, वन माइनस एच में जहां पर एक्स है वहां वन माइनस एच रख दीजिए तो ये आएगा one, one minus h minus zero upon minus h, इसमें वन से वन कैंसिल हो रहा है, यहाँ एच बढ़ रहा है, आप डिफरेंशिएशन करेंगे तो माइनस वन आएगा। आप देख रहे हो इसके राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू टू आ रही है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की माइनस वन आ रही है, दोनों बराबर नहीं आ रहा है, इसका मतलब फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है at x is equal to one, right. तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट मुझे लगता है कि जो Differentiability है वो आपको समझ में आएगा। स्टूडेंट एक वीडियो और लेने वाला हूं, एक और क्लास लूंगा मैं इस टॉपिक पे जो मैं इसके बाद अपलोड करूंगा, उसमें कुछ और क्वेश्चंस मैं आपके सामने ले रहा हूं, प्लस कुछ थ्योरम के प्रूफ है कि अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो कंटिन्यूअस भी होगा, राइट। तो ऐसी दो तीन थ्योरम्स हैं जो मैं आपके सामने लेके आने वाला हूं आने वाली क्लासेस में, तो वो आप देख सकते हैं। स्टूडेंट लास्ट में मेरे वीडियोस हैं, ये जनरल एप्टीट्यूड की प्लेलिस्ट है जो मेरे नए वाले चैनल पे मैं अभी वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। सुनिए मेरा पुराना चैनल जहां पर आप real analysis की पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। सुनिए दोनों मेरा चैनल है, ये मेरा नया चैनल है और ये मेरा पुराना चैनल है। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाले क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। धन्यवाद।